हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज की हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यस बैंक और सुजलॉन एनर्जी के बारे में। यानी कि अगर आप देखोगे तो यस बैंक के लिए कल का दिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कल यहाँ पे यस बैंक का जो Q4 का result है, क्वार्टर फोर के नंबर्स हैं, वो देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन क्वार्टर फोर से पहले ही एनालिस्ट ने बहुत बड़ी जो ओवरऑल चीज़ें हैं वो रख दी हैं और बहुत बड़े-बड़े अनुमान जो है वो लगाए जा रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें सुजलॉन के बारे में तो बहुत ही बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं और इसके भी क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। उन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। अब ओवरऑल परफॉर्मेंस वगैरह के बारे में मैं ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में बात कर चुका हूँ यस बैंक के, तो उस पर ज़्यादा बात करने जैसा नहीं है, वो आप वीडियो देख लेना इसके बाद। लेकिन डायरेक्टली मैं आपको न्यूज़ पे लेकर चलूँ तो आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि निजी सेक्टर का दिग्गज बैंक यस बैंक कल यानी शनिवार 22 अप्रैल को मार्च 2023 क्वार्टर के अपने जो रिजल्ट्स हैं वो जारी करेगा। नतीजे आने के एक दिन पहले आज शेयर में बिकवाली का दबाव दिख रहा था और फिलहाल बीएसई पर यहाँ पे जो मोमेंटम है वो दिखाया गया है। एग्जैक्टली क्लोजिंग वगैरह मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। हालांकि इंट्राडे में यह आधा फीसदी उछलकर सोलह रुपये इकसठ रुपये पर भी पहुंच गया था। कुछ दिनों पहले मार्च तिमाही में रिकॉर्ड संख्या में शेयर होल्डर का खुलासा होने पर इनके शेयरों की खरीदारी बढ़ गई थी। तो ये ओवरऑल चीज़ें अभी तक बताई गई है कि क्या-क्या हुआ है। लेकिन अब यहाँ पे जो ब्रोकरेज हाउसेज है वो क्या सोच रहे हैं। आईएफएल सिक्योरिटीज़ के 22 प्रेसिडेंट मिस्टर अनुज गुप्ता के मुताबिक बैंक के शेयरों में साइडवेज ट्रेंड देखने को मिल रहा है, यानी कि सप्लाई और डिमांड लगभग बराबर है। और उनका कहना है कि यदि यस बैंक के शेयरों के लिए बीस रुपये का जो लेवल है वो रेजिस्टेंस के तौर पर काम कर रहा है और अगर यह उससे ऊपर बंद होने में सफल होता है तो शेयर इजीली तेईस से छब्बीस रुपये के लेवल को छू सकता है। यानी कि अगर आप देखोगे तो बेसिकली समराइज करूं, साइडवेज ट्रेंड है, डिमांड और सप्लाई जो है वो बराबर है। यहाँ से जो पहला रेजिस्टेंस लेवल है बीस रुपये का बन रहा है, उसके बाद अगर ये बीस रुपये पे सस्टेन कर जाता है तो बाईस रुपये से छब्बीस रुपये तक ये शेयर आपको मूवमेंट दिखा सकता है। अभी की बात करें तो मौजूदा लेवल से लेकर चौदह रुपये के आसपास तक बीस रुपये के टारगेट पर खरीदारी कर सकते हैं। जो लोग ये पूछते हैं कि सर इसमें बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, बिकवाली करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, आईएफएल सिक्योरिटीज़ पर अगर आप भरोसा करते हैं तो डेफिनेटली ये जो लेवल्स चल रहे हैं सोलह रुपये, साढ़े सोलह रुपये, इससे नीचे भी शेयर आता है तो इनके अकॉर्डिंग बाइंग कर सकते हो बीस रुपये के टारगेट के हिसाब से।
इनमें ग्यारह रुपये का स्टॉप लॉस जो है वो आप रख सकते हो अगर आप शॉर्ट टर्म के हिसाब से इसमें बाइंग कर रहे हो। फिर अगर हम बात करें कोटक इंस्टीट्यूशनल सिक्योरिटीज़ के मुताबिक तो मार्च तिमाही में अगर आप देखोगे तो इनकी जो नेट इंटरेस्ट इनकम है वो सालाना छः परसेंट से बढ़ सकती है। और अगर हम क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे बात करें तो दो परसेंट से बढ़ सकती है। वही बैंक का जो मुनाफा है, यानी कि जो प्रॉफिट है, वो 524 परसेंट बढ़ सकता है और 321 करोड़ पर जा सकता है। वहीं जेएम फाइनेंशियल्स के मुताबिक जो इनकी नेट इंटरेस्ट इनकम है, वो 21-22 परसेंट बढ़ सकती है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 12 परसेंट बढ़ सकती है और ओवरऑल जो है वो एक अच्छा खासा एस्टिमेशन लगाया जा रहा है। तो जेएम फाइनेंशियल्स ने तो इनके जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है उसमें भी बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट शो किया है कि उनका, उनको लग रहा है यहाँ से करीबन छः सौ पिचासी छियासी परसेंट की जो ग्रोथ है वो देखने को मिलेगी और एक बहुत बड़ा जो प्रॉफिट है वो इस बारी देखने को मिल सकता है according to the JM financials. चीज़ें तो क्लियर कल हो ही जाएंगी, लेकिन हाँ यहाँ पे जो है वो मोस्टली एनालिस्ट पॉजिटिव ही नज़र आ रहे हैं। फिर अगर हम यहाँ पे बात करें तो एसएमसी ग्लोबल सिक्योरिटीज़ के जो हेड है मिस्टर सौरभ जैन, इन्होंने बोला है कि यस बैंक में बहुत सारे चैलेंजेस हैं, जैसे कि 81 बॉन्ड्स का पेमेंट भी अभी आगे है, अभी तक एनपीएस की जो इनका एआरसी वगैरह था वो सुलझ पाया था। फिर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो जो यस बैंक के इन्वेस्टर्स हैं उनको वेट करना चाहिए रिजल्ट का, उसके बाद शेयर में यहाँ से करीबन 20 से 25 परसेंट का उछाल जो है वो आ सकता है अगर रिजल्ट सही रहते हैं तो। और ये मैं अभी आपको बोलते हुए नज़र आ रहा हूँ कि आपको बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, क्या करना है, उसके लिए आप क्वार्टर फोर का वेट कर लो, तब उसके बाद सारी चीज़ें जो हैं वो अपने आप ही क्लियर हो जाएंगी। कल का दिन है, मेरी वीडियो देख लेना आप, जैसी रिजल्ट आएगा उसके 10 से 15 मिनट के अंदर मैं वीडियो डाल दूंगा, वो आप देख लेना। टेलीग्राम पे भी आप ज्वाइन कर लो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है, सो that वहाँ पे मैं आपको नोटिफिकेशन भी दे देता हूँ, इन केस अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं आती है तो, तो वहाँ भी आपको दे देता हूँ, तो वो वीडियो देख लेना, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी कि मंडे से इस शेयर में क्या करना है। तो ये तो बात होगी यहाँ पे यस बैंक के बारे में। अब बात कर लेते हैं सुजलॉन के बारे में। सुजलॉन आज आठ रुपये पर क्लोज हुआ था, करीबन आधे परसेंट से ज़्यादा का मूवमेंट अपसाइड में दिखाते हुए। इसके लेवल्स यही है, ऑलरेडी मैं आपको बहुत बारी बता चुका हूँ। रिटर्न्स अगर आप देखोगे तो वही एक महीने में दो परसेंट के आसपास, तीन महीने में बीस परसेंट के नेगेटिव, एक साल में अट्ठाईस परसेंट के नेगेटिव। हाँ, लेकिन तीन साल में इसने आपको एक सौ पैंसठ परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं, लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से जो मोमेंटम है वो वही सात रुपये से नौ रुपये के बीच में ही घूमता है। तो इसलिए थोड़ा सा आपको सोच समझ के इस शेयर को जो है वो अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि चीज़ें जो हैं वो इसमें यहीं तक रहती है। लेकिन अभी क्या चीज़ें हो रही हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली न्यूज़ निकल के आ रही है कि जो सुजलॉन है उसने करीबन करीबन 144 मेगावाट का जो ऑर्डर है आदित्य बिरला ग्रुप से लिया है, यानी कि एक बहुत बड़ा ऑर्डर जो है वो यहाँ पे मिलते हुए नजर आ रहा है सुजलॉन एनर्जी को। करीबन 144 से भी ज़्यादा, लगभग 145 मेगावाट का जो ऑर्डर है वो आदित्य बिरला ग्रुप से इनको मिल रहा है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे एक और रिपोर्ट निकल के आई जिसमें अगर आप देखो जो सुजलॉन है वो करीबन 23 यूनिट अपने विंड टरबाइन जनरेटर की इंस्टॉल करने वाला है। इसमें क्या रहेगा, हाइब्रिड लेटिस ट्यूबलर रहने वाला है और इसकी जो कैपेसिटी रहने वाली है वो 2.1 मेगावाट ईच, ठीक है। तो 23 यूनिट आपको यहाँ पे बनती हुई नजर आएंगी। हर एक यूनिट की जो कैपेसिटी रहेगी वो 2.1 मेगावाट, यानी कि करीबन करीबन यहाँ पे 46 मेगावाट के आसपास जो ओवरऑल चीज़ है वो देखने को मिलने वाली है। और ये जो प्रोजेक्ट है वो आपको कच्छ गुजरात में देखने को मिलेगा और ये 2023 में पूरी तरीके से कंप्लीट होते हुए नज़र आ जाएगा। अब वहीं अगर हम बात करें तो और भी इस पर्टिकुलर सेक्टर से रिलेटेड information है, उसमें अगर आप देखते हो तो बीपीसीएल जो है वो आने वाले टाइम में करीबन दो सौ चालीस, टू फोर्टी मेगावाट के रिन्यूअल पावर फैसिलिटीज़ को इंस्टॉल करने वाला है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टेंडर के लिए भी बिडिंग जो है वो देखने को मिल सकती है। यानी कि इस पर्टिकुलर सेक्टर में ग्रोथ की तो वो तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो ग्रोथ की कैपेबिलिटी है या कैपेसिटी है बहुत ज़्यादा है और यहाँ से आने वाले 3 से 5 साल में ये सेक्टर बहुत बेहतरीन तरीके से ग्रो करने वाला है। बस आपके लिए कंडीशन ये है कि आपको एक अच्छा स्टॉक सिलेक्ट करना है। बहुत सारे लोग पेनी स्टॉक के चक्कर में पड़े रह जाते हैं और उसी की वजह से फिर जब दूसरे दूसरे बंदे रिटर्न्स कमाते हैं और जब हमें रिटर्न्स नहीं दिखता तो फिर हम लोग ये बोलते हैं कि इस बंदे ने ये सजेस्ट किया था इस वजह से मेरे को पैसे नहीं बने, या फिर उसने वो सजेस्ट किया था इसलिए। लेकिन मैं तो आपको हमेशा यही बोलता हूँ कि आप अपनी रिसर्च तो ज़रूर करो, आपको तो समझ में आना चाहिए कि मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, मेरे गोल्स क्या है, मेरी नीड क्या है और उसके अकॉर्डिंग क्या ये जो स्टॉक है वो मेरे लिए सूटेबल बैठ भी रहा है। तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि अगर पावर सेक्टर में आपको कोई अच्छा स्टॉक सेलेक्ट करना है तो देखो और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सुजलॉन को इसलिए मैंने कवर किया, बहुत सारे लोगों के पास सुजलॉन ऑलरेडी है तो उन लोगों के लिए भी यहाँ पर जो information है वो हो जाए। बाकी वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।